जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गई हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए कि अपने घर के मंदिर की मूर्ति को कैसे जागृत करें, कैसे जो है प्राण प्रतिष्ठा करें, जिससे जो है हमारे घर की मूर्ति हमारे लिए दिव्य हो जाए और उनके दर्शन करके हम सौभाग्यशाली हो जाएं और भगवान की कृपा हमें प्राप्त हो। तो अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी, जय माता। तेरी दया से सब काम हो रहा है, अगर तू दया ना करता तो आज मैं तेरी आराधना ना कर पाता। क्योंकि अगर हम किसी देवी देवता की मूर्ति और उनका स्वरूप अपने घर में लेकर आते हैं तो सबसे पहली बात आपको ये याद रखनी चाहिए, अगर आपको लगता है कि डाउटफुल की कोई ना कोई अभद्र शक्ति उसमें वास करने की कोशिश कर रही है, आप स्वयं अपनी मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा कर सकते हो। स्वयं स्वयं आप अपने प्राण जो है उसमें मूर्ति में डाल सकते हो, क्योंकि प्राण प्रतिष्ठा यही होता है कि स्वयं अपने प्राणों के द्वारा किसी शक्ति को जागृत करना।
जागृत कर
आप स्वयं करोगे इस चीज को, मैं आपको बता रहा हूं, और कैसे करना है आप देख लीजिए। अगर आप घर में कोई मूर्ति लाते हो, कोई स्वरूप लाते हो, हनुमान जी की लाते हो, माँ दुर्गा की लाते हो, तो क्या करना है उसमें सबसे पहले आपको जब भी मूर्ति घर में प्रवेश हो आपके, आपने जोर सी घंटियां जो है, घंटियां घर के अंदर जरूर बजानी है। अगर मान लो आप माँ की मूर्ति ला रहे हो, माँ दुर्गा की मूर्ति ला रहे हो, बजरंग बली की ला रहे हो, तो घर में घंटी और शंखनाद जरूर करना है। ये बात हमेशा याद रखना। शंखनाद और घंटी करने से नकारात्मक ऊर्जाएं घर में प्रवेश नहीं करती हैं, वो घर से इधर उधर भागती हैं जब घर में शंखनाद होता है। जब घर में मूर्ति आपके आ जाती है तो आप कोई भी चांदी या फिर कोई भी पित्तल का पात्र या और मिट्टी की हांडी, मिट्टी की हांडी से आप पंचअमृत से उस दिव्य मूर्ति को स्नान कराओगे। घर का अगर हनुमान जी का है तो घर का जो ज्येष्ठ पुत्र है या कोई जिसकी भक्ति अटूट है, रिश्ता जो चाहता है, सेवा पकड़ना चाहता है, जो बाबा की सेवा कर रहा है, बाबा की मान लो ध्याएगा, नाम करेगा, पूजा करेगा, अर्चना करेगा, वो अगर कोई माँ की कर रहा है तो वही लेडीज या वही लड़की, आप उससे फिर हांडी से अपना कोई भी अगर आपको दिव्य मंत्र आता है, अगर स्वास्तिक वाचक आता है तो स्वास्तिक वाचन कर सकते हो, अगर स्वास्तिक वाचक नहीं आता तो अपने इष्ट का कोई भी आपको मंत्र आता हो, सीताराम सीताराम ओम सीताराम ओम सीताराम करके आप स्नान आदि करा सकते हो।
जेंट्स पूजा अर्चना या भजन गा सकते हैं।
उसके बाद एक संतरी कलर का कपड़ा लेकर आपने मूर्ति को अच्छे तरीके से साफ कर देना है। साफ करने के बाद एक सिंहासन तैयार करना है। सिंहासन अभी उस जगह पर नहीं स्थान देना जहां पर परमानेंट आप रखना चाहते हो।
अभी एक ऐसी जगह पे रखिए, एक चौकी पे रखिए, उसके आगे अक्षत बनाइए, चावलों से अक्षत से स्वास्तिक, स्वास्तिक बनाइए, एक उस पे सुपारी रखिए और आप घर में कोई भी नैवेद्य, कोई भी भोग तैयार कीजिए अपने इष्ट को जिस भी भोग से आप प्रसन्न करते हो।
स्वस्थ स्वस्थ
108 या 100 हनुमान चालीसा का प्रण लेकर चलिए। उस दिन आप 100 हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे और देखिए अब आपके मन में ये आएगा, यार 100 हनुमान चालीसा का पाठ कैसे कर सकते हैं, इसमें तो कष्ट होएगा। कष्ट ही तो देना है, तभी तो प्राण जाते हैं, तभी तो प्राण जाते हैं। आप क्या सोच रहे हो कि छोटी सी पूजा करी और रख दी? नहीं, कष्ट शरीर को जब तक कष्ट नहीं होगा, मुंह नहीं सूखेगा, तब तक आप ऐसा कोई कार्य ना कीजिए। आपने बैठ जाइए और अपने 108 या 100 हनुमान चालीसा का पाठ आप करने लग जाइए।
कंटिन्यू करें।
एक ही दिन कीजिए, चाहे जिस दिन भी आप पूर्णिमा पे हनुमान जी की प्राण प्रतिष्ठा कर सकते हो, नवमी, अष्टमी, चौदस पे माँ दुर्गा की, या नवरात्रि में तो आप हनुमान जी और माता दोनों की कर सकते हो।
नवरात्रि में।
जब भी आप कर रहे हो उसके बाद आपने क्या करना है, माँ की अगर मूर्ति है तो आपको मीठा पान का भोग जरूर लगाना है। अगर हनुमान जी की मूर्ति स्वरूप की पूजा कर रहे हो तो आपको गुड़ और चना ये जरूर लगाना है, या गुड़ और गाय का देसी घी ये जरूर लगाना है भोग के रूप में। उसके बाद आप एक इत्र लीजिए, चमेली या चंदन का इत्र लीजिए और उस इत्र से जो हनुमान जी के चरण है उन पे इत्र लगाइए। उसके बाद एक जनेऊ लीजिए, उस जनेऊ को आप बनाइए हनुमान जी को। उसके बाद आपने क्या करना है, अपनी पूजा को स्टार्ट कर दीजिए एक अखंड दीपक लगाकर। जिस दिन आप मूर्ति की पूजा करोगे उस दिन आपको अखंड दीपक लगाएगा, लगाना पड़ेगा। और हो जाइए शुरू अपने इष्ट का ध्यान करने लगातार। और उसके बाद आपके घर में 11 पूरियां, छोले की सब्जी या कोई भी सब्जी आप बना सकते हो, थोड़ा हलवा, उसका भोग राजा की थाली तैयार करनी है आपने, महाराजा की, महाराज जी की थाली तैयार कीजिए, महारानी की थाली तैयार कीजिए। और थाली कर, तैयार करके खाने का कोई भूखा नहीं है, याद रखना, खाने भाव जैसी जिसकी भावना प्रभु वैसा ही फल दे। आपके भाव की कीमत है सारी, अंतर मन की कीमत है, बाहर दिखावे की कोई कीमत नहीं है। कोई देख रहा है नहीं देख रहा, लेकिन वो देख रहा है जिसके आप ध्यान रहे हो, जिसको आप मना रहे हो, वो आपको जरूर देख रहा है, वो आपको जरूर जान रहा है, आपसे दूर नहीं है वो। आपसे दूर कैसे हो सकते हैं? आप ही ने तो उनको बुलाया है,
न्योता दिया है।
अब अपने उस नोते पर जो भी आप उनका आह्वान कर रहे हो, आप लगातार प्रयास कर रहे हो, थोड़ी कठिनाइयां होंगी। अगर माँ की प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हो तो दुर्गा सप्तशती का पाठ कीजिए, तेरह अध्याय का पाठ कीजिए। मुश्किल नहीं है, नामुमकिन नहीं है।
लेकिन अगर एक बार कर कर अगर आपकी माँ की शक्ति आपके वहां पर प्राप्त प्राप्त होती है या उस मूर्ति में स्वयं आप प्राण प्रतिष्ठित कर रहे हो, तो इस मंत्रों के पाठ से जो हनुमान चालीसा आप उस दौरान पढ़ोगे, उस हनुमान चालीसा का डेली पाठ करना है और दुर्गा सप्तशती का डेली पाठ करना है 41 डेज। जेंट्स का 41 डेज, लेडीज का 21 दिन। महामारी के समय लेडीज को नहीं करना है, पांच दिन शुद्धि के बाद फिर स्टार्ट कर दीजिए। फिर देखना आप लगातार एक नित्य नियम पकड़ लीजिए, मैं सुबह पूजा करूंगा या करूंगी या शाम को करूंगी। अगर दो टाइम होता है तो एक बोनस चांस होता है, अगर तीन टाइम होता है तो सोने पे सुहागा होता है। नियम आपके अनुसार है। देखिए, उन्होंने ये नहीं कहा कि आप मेरे लिए दाल फ्राई बनाओ या आलू मटर बनाओ या मटर पनीर बनाओ।
मटर पनीर बनाओ,
जैसी आपके घर में जो भी आपके घर में बनता है, जो भी पहली बार बनता है, जैसे कहते हैं ना कि घर में कोई भी हलवा, पहले पे क्या होता था, बुजुर्ग लोग ये बात कहते थे कि अगर मैं घर में कोई हलवा या फिर गाजर का हलवा या खीर कोई भी चीज पहले बनती थी तो अपने इष्ट को अर्पण और अपने घर के बुजुर्गों को पहले खिलाई जाती थी, ताकि इस घर के अंदर हमेशा मिठास रहे।
खीर बने।
तो अपने इष्ट के आगे अर्पण कीजिए, खाने के भूखे नहीं है, भाव के भूखे। आप ऐसे अर्पण कीजिए, अर्पण कर कर आंख बंद कर कर ध्यान कीजिए कि आपके इष्ट इसे स्वीकार करें। जैसे ही आपने आंख बंद करी वैसे ही आके वो खा लेंगे, दिखेगा नहीं आपको, महसूस हो सकता है। आपको ऐसा लगता है कि आपके इष्ट ने ग्रहण किया है। सच्ची आत्मा से अगर आपने, अगर किसी को आत्मा से ध्यान लिया, अगर किसी को आत्मा से प्रेम कर लिया, तो ये लगा लो वो आपका हो गया। अब एक बात और भी आप सोच लेना, अगर आप हनुमान जी की इस प्रकार से प्रतिष्ठा करके पूजा याचना करते हो तो वो दिन दूर नहीं है जिस दिन हनुमान जी की कृपा आपसे आपको प्रत्यक्ष रूप में दिखाई देगी, आपको महसूस हो, आपको लगेगा कि बाबा मेरे साथ है, मेरे अंग संग चलते हैं।
और उस मूर्ति में ही आपको लगेगा सच में देख रहे हैं।
ये सच्चाई है।
हम्म हम्म हम्म।
अगर ऐसा लगता है कि आपको ये लगेगा कि बाबा मेरे अंग संग लगते हैं, आजमा के देख लीजिए, सच्चाई बोली है मैंने, हंड्रेड परसेंट बोली है।
आजमा के देख लें।
और ऐसे ही हम भी करते हैं, ये नहीं है कि ये कोई आ, कोई बातें, ये सारी हमने करी हुई है।
अनुभवित अनुभवित बातें।
आपको अगर ये पीछे जो मूर्तियां दिख रही है ऐसे रखी हुई है, अरे यही तो बुलवा रहे हैं, तभी हम बोल रहे हैं।
हम्म,
अगर ये ना बुलवाएं तो हम कैसे बोल दें? इनकी इच्छा है तब वीडियो बनती है कोई, तब कोई इनकी इच्छा ना हो तो कैसे बना दे कोई बाबा के बारे में वीडियो, कैसे उनके नाम का प्रचार कर दे कोई। तो इसी प्रकार से आप बाबा की ये सेवा कीजिए और फिर देखिए आप अपने आप ही तरक्की को चूमोगे।
चुनते हैं।
अब कई व्यक्ति क्या करते हैं, मूर्ति लाते हैं, सिंदूरी मूर्ति का थोड़ा सा ज्यादा परहेज होता है। अगर सिंदूरी मूर्ति लाते हो आप हनुमान जी की, उसका स्थान कुछ अलग होता है और अच्छे तरीके से आपको श्रृंगार भी उस पर हमने वीडियो बना रखी है।
घर में नहीं, उसके लिए वीडियो बनी हुई है हमारी।
तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी, जय माता।